है लो प्रेंट्स वागत है हमारे इस यूटिव चानल पे फ्रेंट आज के इस वीडियो में रिवीव करेंगे बल्लीवूट के गॉर्शिप पर इट फिलिम गौर दोस्तो इस फिलिम का नाम है अंतिन दा फाइनल तोर्थ दोस्तो इस मूवी को रिलीज 26 नॉवंबर 2021 में र हो चुकी है सलमान खान सार फैंस के बेसबरी से इंतजार थे इस फिलिम को रिलीज डेट को लेकर दोस्तों इस फिलिम रिलीज भी हो चुकी है और फ्रेंड हम सबको पता है सुपर रेस्टा सलमान खान सार के बड़ी बॉलीवूट में सबसे बेस्ट माना जाता है तो उनक सर्मा बर्डी बनाने में लग गये थे क्लाइमर्स उनका टकर सीधा बॉलीवुट का दबंघ खान से होने वाला है हमनेher कई सारे सर्प्राइज मिलने वाला है जो की फिल्म का बेस्ट पार्ट होगा अब फ्रेंड बात करे इस फिल्म уже तो ये फिल्म में लीड रोल में सलमान खान आयू सर्मा प्रकास जैस्वाल लीड रोल में नजर आने वाले हैं तो दोस्तो बॉलिवूट के खिलाडी वही है सलमान खान जो की आज के समय में इंडियन सिनेमा के चाहते सुपर रिश्टार मन चुके हैं और दोस्तो आज के समय में इनके हर कोई अपनी फिल्म में लेना चाहता है। इनकी मच आउटेट फिल्म अन्तिम दा फाइनल टूर्स जो की इनकी केरियर के अब तक के बड़ी फिल्मों में से एक है। और दोस्तो इस फिल्म में आपको लजवाब एक्षन देखने को मिलने वाला है। बॉलिवूट के शुपर रिष्टा सालमान खान की फिल्म अन्तिम दा फाइनल टूर्स का तीसरा गाना होने लगा। मंगल बार को रिलीज हो गया है। इस गाने में पहली जलक में आपिनेता से सोचल मीडिया पर रिलीज किया गया। इस तस्वीर को आयूश सर्मा महिमा मकवान के साड़ी का पल्लू पकड़े हुए नजर आ रहे हैं। बॉलीवूट का सुपर स्टार सल्मान खान और आयूश सर्मा अभीनित फिलिम अंतिन दा फाइनल टूर्स 26 नुमबर को सिनेमा गर में रिलीज हो गया है। इस फिलिम का कहानी में एक पुलिस वाला और दूसरा गेक्स्टर आमने सामने होंगे और दोनों के बीच भैंका रूप से उर्ग मुठ भेड और संगर्स होंगे। इस मुवी के नाम के पीछे क्या कहानी है ये भी बहुत दिल्चस्प है। इंडिया टीबी से एक्सलिशिव बात चीत करते हुए खुद आयूस सार्मा ने इस फिलिम के नाम के पीछे की कहानी के बारे में बताये हैं। और दोस्तो 26 नोवंबर के रिलीज हुई आंतिन दो फाइलनल टूर्थ मोवी 32 से सिनिमा गर में रिलीज हुआ था और 27 नोवंबर को 4000 स्क्रीन पर रिलीज होगी। तो दोस्तो ये फिलिम इंडियान बॉक्स से पिस्वा कितना कमाई कर लेगी। आप अपने राय कमेंट बॉक्स में बताना जरूर ना भूले। और हमारे इस यूटिव चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करके बैल एकन दबाना ना भूले।